इन दिनों जयपुर धरना का, धरनों का गढ़ बन चुका है। तमाम अभ्यर्थी हैं, चाहे वो बात करें आर वाई एम की, बात करें additional डिग्रीधारियों की, level2 की, लेवल 1 की, या फिर पैरामेडिकल से अभ्यर्थियों की, धरने अनवरत जारी हैं। सरकार अपनी मस्ती मस्त है, लेकिन यहाँ पे जो धरने हैं वो लगातार जारी हैं। शहीद स्मारक पर हाल फिलहाल हम खड़े हैं। मेरे पीछे जो भीड़ देख रहे हैं ये वो भीड़ है जो पिछले 10 दिनों से यहाँ पे डटी हुई है और ये भीड़ वो, अ, additional डिग्रीधारी हैं, level2 के अभ्यर्थी हैं जो अपनी नियुक्तियों की मांग कर रहे हैं लगातार। दसवां दिन इनको हो चुका है, लेकिन सरकार की तरफ से कोई पहल नहीं की गई है। हाल फिलहाल इन्होंने गोविंद देव जी के मंदिर में मत्था भी टेकने, टेका है और वहाँ पे भी उन्होंने अरदास की है कि इनकी मांग जो है वो कैसे न कैसे सरकार तक पहुँचाए। सरकार इनकी मांग पर जल्दी ही, अ, फैसला लेते हुए इनकी मांग को बहाली करे, नियुक्तियाँ दे। सरकार से बार बार मांग की जा रही है, तमाम युवा और महिला वर्ग है वो सड़कों पर उतर चुका है, लेकिन सरकार या सरकार के नुमाइंदे मंत्री वो अपने बंगलों में मस्त बैठे हैं। इनकी तरफ से कोई, उनकी तरफ से कोई भी यहाँ पर रेस्पॉन्स नहीं दिया है। मैडम, आपसे जानना चाहूँगा, दसवां दिन है आज, क्या लगता है कि अब मांग जो है वो तेज़ हो जाएगी?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं लगा। अब तक सरकार अगर तेज होती, अगर सरकार सुनती तब आज तक, आज दिन तक हमसे कोई मिलने आता, कोई भी मंत्री अभी तक हमसे मिलने नहीं आया, नहीं कोई आश्वासन, बस आश्वासन देते हैं कि हो जाएगा काम, लेकिन अभी तक कुछ हमको तो ऐसा लग नहीं रहा कि हमारा काम हो रहा है। सरकार तक हमारी आवाज़ जा रही, जबकि हमारी पहुंच तो मतलब सरकार तक हमारा मैटर जा चुका है। मतलब सर, जब वैकेंसी निकाली है सरकार ने तो हमारा के मैटर पता नहीं है, सब पता है, लेकिन आनाकानी कर रही है सरकार हमें। तो भाजपा सरकार से यही निवेदन है कि हमको जल्दी से जल्दी यहाँ धरने पर नहीं बिठा के स्कूलों में पहुँचाए और हमारे, हमारी ज्वाइनिंग दे।
देखिए, आपने कल ये कहा था कैमरे के सामने कि kirodi lal meena उसी गांव से आती हैं, उसी के विधानसभा से आती हैं, क्षेत्र गृह जिले से आती हैं, तो उसको आपके मम्मी पापा पूछेंगे कि भाई मेरी बेटी सड़कों क्यों बैठी है। क्या लगता है किरोड़ी की बात, किरोड़ी लाल को वापस ये आपकी बात माननी चाहिए, आपके पास आना चाहिए?
माननी क्यों नहीं चाहिए? हमने उनको चुना है, वो हमारे गांव में जाते हैं ना सवाई माधोपुर में, उनको ऐसे हथेलियों में रख लेते हैं हम, जैसे कोई उनके बेटे बेटी हमारे बिल्कुल ऐसे पोते पोती ऐसे रखते हैं हम उनको बिल्कुल भी, फिर वो क्यों आवाज़ नहीं सुनाते? हमने उनको बिल्कुल एक से चुना है कि किरोड़ी लाल जी हमारी आवाज़ सुनेंगे, बेरोजगारों के नेता है वो, तो आज क्यों नहीं सुन रहे? तो गुस्सा तो आएगा ना। हम वोट दिए हैं उनको, परिवार वालों को फ़ोन कर करके हमने सबको कहा नहीं किरोड़ी लाल जी को देना है। हमने वो हमारे गांव में जाते हैं ना तो हम ये भी नहीं देखते congress के bjp, बस उनका चेहरा देखते हैं कि किरोड़ी लाल जी है तो हमको जरूर जीता, हमको न्याय दिलाएंगे, और दिलाते भी है। लेकिन अब की बार पता नहीं क्यों नहीं सुन रहे। पिछली बार उन्होंने हमको न्याय भी दिलाया, भर्तियाँ रद्द भी हुई, उन्होंने हमको पेपर लीक हुआ तो सामने भी लाया हमारी चीज़ों को, लेकिन इस बार क्यों आनाकानी कर रहे हैं, वो क्यों नहीं सुन रहे हम? और इसी चक्कर से हम किरोड़ी लाल जी को लाए, पूरी भाजपा सरकार को ही लाए हैं कि congress सरकार ने जो आनाकानी की है तो वो हमारी भाजपा सरकार हमको नियुक्ति देगी, क्योंकि 2016 2018 में उन्होंने हमको नियुक्ति दी थी इस मैटर के में, और वसुंधरा राजे जो सीएम बनी थी वो, तो उन्होंने तुरंत ही हमको नियुक्ति दे दी थी मतलब 2018 वालों को। तो भजन लाल जी हमको क्यों नहीं दे रहे? वो भी हमारे मैटर को समझे, वो हमारे सीएम है, उनको चुना है जनता ने। ये लोकतंत्र मतलब ऐसे ऐसे लग रहा है जैसे लोकतंत्र नहीं है। हमको यहाँ बैठे बैठे हमारे बच्चों की टेंशन होने लगी कि जब तक हमारे बच्चे बड़े होंगे तो तब तो क्या होगा, जब हमारा ये हाल हो रहा है। हमको लोकतंत्र का मतलब होता है कि जनता ही चुनती है और उनके लिए शासन होता है। तो जनता मतलब हमारी आवाज़ क्यों नहीं जा रही? हम जनता है, वो एक नेता बनने के बाद क्यों ऐसे हो जाते कि जो हमको ध्यान नहीं देते? ध्यान देना चाहिए, हमसे मिलना चाहिए, हम दुखी हैं।
हाल फिलहाल kirodi lal meena है, वो कैबिनेट मंत्री हैं, सरकार में एक अहम पद रखते हैं। क्या लगता है कि उनको मांग में, मंत्री पद में रहते हुए आपकी मांग को सुनना चाहिए?
सुनना चाहिए, क्यों नहीं सुनना चाहिए? वो हमारे पास
मंत्री हैं तो सुन चुके थे, बहुत बहुत पहले सुन लेते हैं आप, दसों दिन।
हम जा भी आए उनके पास, चार पांच बार जाए हम पीछे पीछे, मतलब वो भीड़ में तो मैं ऐसे मतलब ज्ञापन लेके ऐसे घूम रही थी कि मैं सर सवाई माधोपुर से आई, मुझे मतलब कह के ही हटा दिया कि मैंने देख लिया ना तुम्हारा ज्ञापन, नंबर लिख दिया ना, लेकिन आज दिन तक कोई कॉल नहीं आया उन नंबरों पे। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? और हमको अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, जब हमारे वो हमने चुना है तो क्यों अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है? जब हम यहाँ बैठे तो हमसे मिलने आना चाहिए उनको। अगर मैं तो हमारे मतलब घर पर हमारे मम्मी पापा ये नहीं समझते, घर वाले वो डायरेक्ट ये बोलते हैं तुम किरोड़ी लाल जी के पास गए क्यों नहीं गए, बोलते हम जाके आए लेकिन हमारी आवाज़ नहीं सुन रही। उस दिन भी वो हमारे गांव में तीन चार घंटे रुके थे, तो उन्होंने हमारे पापा लेट पहुंचे, उनको समझ नहीं आता ये क्या मैटर है, लेकिन मुझे पता नहीं था, लेकिन मैं चले जाती। तो गांव वालों के सामने अगर हम उनको ये बोलेंगे कि हम तो वहाँ धरने पे बैठे तो उनको अच्छा लगेगा क्या कि उनकी बेटियां जब देश शिक्षक यहाँ बैठा है, देश उन्नति एक शिक्षक राष्ट्र का निर्माता होता है और शिक्षक ऐसे गली मतलब ऐसे धरने पे बैठा है, शिक्षक ही धरना कर रहा है तो देश क्या उन्नति करेगा? जब बच्चों को ये थोड़ा ना सीखेगा, बच्चे हमको एक मतलब भेदभाव हो गया, मतलब कि हम स्कूल में भी जाएंगे तो वो टीचर में ही हमारी जो एक सब्जेक्ट का टीचर उसमें भेदभाव होने लगेगा कि वो हमको additional की नज़र से देखेगा, एक सब्जेक्ट का वो कि ये तो नॉन additional है, ये additional है, ऐसे तो ना। हमने भी वही पेपर दिया है, हमारे कोई एक लाइन भी अलग नहीं आई, उनके बीच में हमने बैठ के पेपर दिया है, तो हमारे साथ क्यों भेदभाव हो रहा है इस चीज़ का? किरोड़ी लाल जी को सुननी चाहिए हमारी, सभी को सुननी चाहिए, लेकिन विशेष तौर से जो कि हमने मतलब बिल्कुल किरोड़ी लाल जी हमारे विधानसभा क्षेत्र से, इसलिए उनको बोलते हैं और हमारा अधिकार बनता है, जब हमको वोट देने का अधिकार है तो हमारी हक मांगने का भी अधिकार है हमको जनता को। हम स्टूडेंट्स हैं, उनके बच्चे क्यों नहीं सुनते?
देखिए ये महिला है, उनके विधानसभा क्षेत्र से आते हैं जहाँ पे एक कैबिनेट मंत्री के पद पे kirodi lal meena बैठे हैं। हाल फिलहाल की स्थिति दस की दस बनी हुई है, दसवां दिन चल रहा है। इनकी तरफ से सरकार की तरफ से कोई डेलीगेशन या कोई भी नेता यहाँ पे नहीं पहुँचा है जिससे कि इनकी बात सुनी जाए, इनकी जो मांग है उस पर ध्यान दिया जाए। मैडम देखिए दसवां दिन है, लगातार धरने प्रदर्शन जारी हैं, दस दिन और बीत जाएंगे, सरकार की तरफ से कोई रेस्पॉन्स नहीं है। क्या लगता है कि आपको कि सरकार बनते ही, मंत्री बनते ही वो अपनी बात से मुकर गए?
हाँ जी, कहीं ना कहीं सत्ता का मोह होता है जो अच्छे अच्छों को अपनी चकाचौंध से मतलब उसमें मोह में डुबा देता है। तो शायद अपनी अपनी ही रोटियाँ सेकने में लगे हैं। यहाँ लोग परेशान हो रहे हैं, इतने सारे अभ्यर्थी, ये पूरे शहीद स्मारक जो बनाए, कितने सारे बेरोजगार, हज़ारों की संख्या में बेरोजगार अपनी demand रखते हैं, कहीं ना कहीं सरकार के कान में जूं रही है। तो हमारी पीड़ा को नहीं समझते, तो फिर हम, एक राजा होता है वो अपनी प्रजा की पीड़ा को समझने के लिए, उनका सोल्यूशन करने के लिए होता है, लेकिन हमारी पीड़ा को वो सुनना ही नहीं चाह रहे। अगर सुन भी रहे हैं तो उसको गौर नहीं कर रहे, तो फिर कब तक हम यहाँ बैठे रहेंगे? जहाँ हमारा अधिकार ये है कि हमें स्कूल में होना चाहिए, अभी बच्चों को भविष्य में बनाना चाहिए, क्योंकि राष्ट्र निर्माता कहे जाते हैं टीचर, तो हमें वो अधिकार नहीं मिल रहा था। हम क्या, हम एक भिखारियों की तरह मांग रहे हैं हम यहाँ अपनी मांगों को, जबकि सारे सेलेक्टेड है, कॉम्पिटिशन फाइट किया हमने। आप अपनी शिक्षा के लिए निःशुल्क शिक्षा का आप नारा लगाते हो, हर जगह बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा लगाते हो, लेकिन वो योजना सरकार के कहाँ काम आ रही है? हमारे सामने हम खुद यहाँ खड़े हैं, तो क्या संदेश देंगे हम बच्चों को कि सरकार बन रही है बेटा, तो ये कि हम खुद धरने में बैठे हैं यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं सरकार को ये पॉइंट हम दिमाग में होना चाहिए कि शिक्षक बन जो सेलेक्टेड है सारे, एक दो नहीं हज़ारों की संख्या शहीद स्मारक में इकट्ठी हो रही है, सभी को ज्वाइनिंग चाहिए। तो ये हमारे परिवार के साथ में कहीं ना कहीं या हमारे साथ में कहीं ना कहीं अन्याय हो रहा है जो सबके सामने है। और ये जैसे कि चौथा स्तंभ आपका पत्रकारिता का है, तो ये कहीं ना कहीं हमारी आवाज़ को पहुंचाने की कोशिश करके फिर भी वो उसको नजर नजरअंदाज करे, तो कहीं ना कहीं सरकार की मंशा क्या है हमें समझ में नहीं आ रही है। बस हमारा एक ही दिमाग है कि एक ही demand हम सबकी कि हमें ज्वाइनिंग दी जाए बस।
demand कर दी है ज्वाइनिंग देने की, लगातार दसों दिन चल रहा है, लेकिन बावजूद सरकार के नुमाइंदे हैं वो यहाँ पे नहीं भटक रहे। साफ साफ कहना भी है कि जैसे सरकार जो विपक्ष में बैठती है तब वो बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन जैसे उनकी सरकार बनती है, सत्ता में आती है, तो वो उन दावों को भूल जाती है और जनता को एक जानवर समझने लगती है। क्या मैडम क्या कहेंगे इस पूरे मामले को? आप दसवें दिन से देख रही हैं लगातार, हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, क्या लगता है कि अब क्या कहाँ तक रणनीति रहने वाली है आपकी?
सर वो तो अब नेक्स्ट टाइम देखा जाएगा कि उन लोगों को अ, वो क्या एक्शन लेते हैं। ओके, क्योंकि आश्वासन से नहीं, हमें हमारा टारगेट चाहिए। क्योंकि जो चीज़ हम एग्ज़ाम दिए हैं, हमने दो दो बार हमारी जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है, दो दो बार हमारी पात्रता को हमने साबित किया है। उसके बावजूद अब उनका क्या एक्शन है वो हम उसी का वेट कर रहे हैं। बाकी अ, हमें हमारी ज्वाइनिंग के लिए अ, जो कुछ भी करना है वो हम करेंगे।
दसवां दिन है, अब दस दिन और बीत जाएंगे, फिर तीस दिन हो जाएंगे, दो महीने हो जाएंगे। जैसे आर वाई एम वाले भी बैठे हुए हैं, पैंतीस दिन से बैठे हुए हैं, खर्चे भी हैं, आप महिला हो, महिला के लिए चुनौतीपूर्ण कार्य भी है, सरकार की तरफ से कोई नुमाइंदा अभी तक आया नहीं।
सर आज पाँच सालों से हम चैलेंज ही फेस करते आ रहे हैं। जब से हमने additional किया, हमें चैलेंजेस को हर स्टेप पे विज्ञप्ति आई, तब हमें थर्ड ग्रेड की विज्ञप्ति से बाहर किया, वहाँ पर भी हमने विज्ञप्ति में अपने को मेंशन कराया। उसके बाद हमने एग्ज़ाम दिए, ठीक है, उसके बाद हमारे रिजल्ट्स आए, हमें प्रोविजनल सेलेक्ट किए काउंसलिंग में, और तब से हम कोर्ट केस के थ्रू या किसी भी तरह से टॉर्चर होते जा रहे हैं। जब हमने इतना स्ट्रगल जिस चीज़ के लिए किया है तो इतना स्ट्रगल तो बहुत ही कम है। अगर ये तीस दिन भी अगर हमें स्ट्रगल करना पड़े तो हम करेंगे।
महिलाओं का साफ साफ कहना है, महिला अभ्यर्थी यहाँ पे बैठे हैं, नियुक्तियाँ जब तक नहीं मिलेगी तब तक शायद तीस नहीं तीन सौ दिन भी यहाँ पे डटना पड़े तो हम डटेंगे। अपनी मांग जो है वो लेकर यहाँ से जाएंगे। सरकार कब तक ध्यान नहीं देगी, इनकी उम्मीद और जो जज्बा है वो बरकरार है। मैडम, आपके हाथ में additional को नियुक्ति दो के लेकर स्लोगन क्यों लिखा है आपने इस?
सर, क्योंकि मैं खुद एक additional degree धारी हूँ और मुझे नियुक्ति चाहिए, इसी वजह से मैंने ये हाथ में लेकर के रखा है। और मैं सरकार से निवेदन करती हूँ कि मुझे मेरी नियुक्ति, हम additional साथियों को नियुक्ति दी जाए, क्योंकि additional हमने कोई अपनी मर्ज़ी से नहीं किया है। सरकार ने मान्यता दी है जिस भी संस्था को, उसी संस्था से हमने मान्यता ली है, इसकी Degree ली है additional की। और अब जब additional हमने कर लिया, उसके बाद हमने एग्ज़ाम दे दिया reet का, reet प्री पास कर लिया, reet मेंस पास कर लिया, उसके बाद कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स लेकर के आ गए, फिर हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर लिया गया और अब हमें काउंसलिंग के समय में हमें प्रोविजनल लिस्ट में डाल दिया और बोले कि आपकी सीट रिजर्व कर रहे हैं, आपको ज्वाइनिंग अभी नहीं दी जाएगी, एसएलपी के तहत आपको विचाराधीन है। तो ये विचार सरकार कब तक करेगी? कोर्ट हमें पता चलता है, हम जब निदेशालय जाते हैं, निदेशालय में पता चलता है कि आपका काम एसएलपी के तहत ही होगा, आप वहाँ जाओ। हम कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट में हमारी जो सुनवाई, पता नहीं अभी तक कितनी सुनवाई हो गई है, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट कोई जवाब दे नहीं रही है। गवर्नमेंट पता नहीं कब तक जवाब देगी। गवर्नमेंट जवाब जब तक देगी नहीं तब तक हमारा काम कुछ होना नहीं है। हम नेता नगरी कर चुके हैं, नेताओं के पास जा चुके हैं, एमएलए के पास जा चुके हैं, सभी एमएलए को ज्ञापन दे चुके हैं और सभी ने ये आश्वासन दिया है कि हाँ बिल्कुल आपका काम होगा, हम आपके साथ हैं, आपका काम होगा। लेकिन आज पाँच महीने हो गए हैं, अभी तक हमें नियुक्ति नहीं दी जा रही है। तो सर हम घर पे भी बहुत परेशान हैं, पूरी तरीके से मेंटली डिप्रेस्ड हैं, यानी कि थोड़ा टाइम और रहा तो शायद हमें आगरा के पागल खाने में भर्ती कर दिया जाना पड़ेगा लगता है, क्योंकि घर में भी सारी कंडीशन ऐसी हो गई, कोई बोलता है क्या हम सुनते हैं क्या है, कोई क्या कह रहा है हमको समझ में नहीं आ रही है, ये कंडीशन हो रही है। हम गैस पे चूल्हा चालू करके छोड़ जाते हैं घर में, यानी कि सिचुएशन ऐसी हो गई है कि पता नहीं कब आग लग जाए घर के अंदर, यानी हमारी मानसिक स्थिति बहुत ख़राब हो चुकी है सर। पता नहीं अब हमें हमारा क्या होगा, ये सरकार ही हमारा कुछ कर सकती है। और हमारी पूरी हाथ जोड़ करके निवेदन है कि हमें ज्वाइनिंग दी जाए, क्योंकि हमने इतना संघर्ष किया है, हमने मेहनत की है, यानी कि पाँच पाँच दो दो तीन तीन साल से हम पढ़ाई कर रहे हैं। 2021 वाली इन्होंने विज्ञप्ति रद्द कर दी, हमने पढ़ाई की, अच्छे नंबर लेकर आ रहे थे, उसमें भी हमारा सिलेक्शन था, लेकिन वो भी गई। दूसरी बार में फिर से निकाली, हमने फिर मेहनत की, साले घर परिवार सबको साइड में रखा कि नहीं सारे काम घर वाले कर रहे हैं, हम तो बस बैठे बैठे एक ही काम कर रहे हैं, पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, ना तो खाना खा रहे हैं, सब कुछ भूल गए थे, यानी कि सोना क्या होता है हमें पता नहीं। रात की तीन तीन चार चार बजे तक पढ़ रहे हैं, सुबह वापस से छः बजे उठ करके पूरे दिन दिन भर पढ़ रहे हैं। उसके बाद हम कट ऑफ नंबर में ज़्यादा लेकर के आते हैं और फिर भी हमारा ये हाल है कि आज हमें यहाँ धरना देना पड़ रहा है, और इसका एक ही रीज़न है सरकार। और जो सरकार हमारे साथ इस तरीके का रवैया कर रही है वो गलत है। हमारे साथ न्याय करे, जैसे कि 2016, 2018, 2021 में नियुक्ति दी है, वैसे ही हमको भी अभी नियुक्ति दी जाए।
ठीक है।
सरकार का जो मानस है वो यहाँ पे भर्ती ने भांप लिया है। अब आर पार की लड़ाई के मूड में आ चुके हैं और सरकार के जो नेता और मंत्रीगण हैं साफ साफ उनका संदेश दे दिया कि यदि जल्द ही इनकी नियुक्ति नहीं मिली तो अब ये आर पार की लड़ाई करेंगे, जिसका सारा वो सारा जिम्मेदार जिम्मेदार सरकार होगी। मैडम, क्या कहेंगे पूरे मामले को लेकर?
सर, मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि ये जो सरकार है ये राम राज्य की सरकार कहला रही है। क्या वो जानते नहीं है कि राम राज्य किस लिए जाना जाता है? राम राज्य में जनता के साथ अन्याय नहीं होता है। और आज यहाँ इतने हज़ारों बेरोजगार जो यहाँ बैठे हैं, जिनके साथ इतना अन्याय किया जा रहा है कि जो सरकार है वो उनकी सुध तक नहीं ले रही है। मतलब ये उनका हम लापरवाही वाला रवैया कहें या क्या कहें, मतलब वो हमसे आकर कम से कम मिले तो सही, पूछे तो सही। हम यहाँ भाग रहे हैं, वहाँ भटक रहे हैं, हमारे पैसे, हमारे पास पैसे खर्च हो गए, खाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है, हम इंदिरा रसोई में कोई यहीं सो रहा है। आज हम देख रहे हैं कि बच्चे, महिलाएं सब यहीं पड़े हुए हैं, जिसके पास पैसे नहीं है कहीं पर रुकने के लिए, वो कहाँ जाएंगे? आज दस दिन हो गए हमको, आगे भी हम जारी रखेंगे, लेकिन नियुक्ति तो हम लेके रहेंगे और सरकार को नियुक्ति देनी होगी, क्योंकि हमने कुछ गलत नहीं किया है, हमने पढ़ाई करी है। और अगर राजस्थान में पढ़ाई करना गलत है तो फिर तो सब कुछ गलत है। अगर हमारी सरकार तक ये बात पहुंच रही है तो वो समझे। और आज राजस्थान में रह के, आज हम यहाँ राजस्थान के मूल निवासी होके आज हम राजस्थान में नौकरी के लिए हमको धरने देने पड़ रहे हैं, परेशान होना पड़ रहा है और बाहर के लोग आके नौकरी ले जा रहे हैं। इससे शर्म की बात राजस्थान सरकार के लिए कुछ भी नहीं होनी चाहिए कि आज राजस्थानी इतने परेशान हो रहे हैं। एग्ज़ाम फाइट करना, नेगेटिव मार्किंग वाला पास करना, उसमें नंबर लाना, शायद मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है कि कितना मुश्किल होता है। इसलिए मेरी सरकार से यही गुहार है, हमारी प्रॉब्लम्स को समझो, हमारी परिवार हम उनको छोड़ के बैठे हैं यहाँ पे, आओ हमसे मिलो, कोई रास्ता निकालो, हमारी कुछ भी हो, कोई मांग तो हमारी सुनो। हम यहाँ परेशान हो रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं है हमारी यहाँ पर, हमें नियुक्ति दे प्लीज़, यही मेरी प्रार्थना है। जो भी आप।
नियुक्ति की मांग लगातार बढ़ रही है और साफ साफ इनका मानना है, कहना है कि जब तक नियुक्ति नहीं मिलेगी हम यहाँ पे नहीं उठने वाले। क्या नाम आपका?
मेरा नाम मुश्ताक गोरी है, मैं बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ। मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये additional कोर्स करवाया ही क्यों? अगर additional करवाते नहीं तो हम करते नहीं, कोई भी नहीं करता, कोई नियुक्ति की मांग भी नहीं करता। करवाया है 2016 में, 2018 में ज्वाइनिंग दी है सेकेंड ग्रेड वालों को। हम तो थर्ड ग्रेड, ज़्यादातर थर्ड ग्रेड वाले हैं, थर्ड ग्रेड और सेकेंड ग्रेड के लिए demand कर रहे हैं क्योंकि पहले ज्वाइनिंग दी है, तो इसलिए अभी भी हमको मिलनी चाहिए। और अगर नहीं देते हैं तो कुछ बिगाड़ तो सकते नहीं है इनका, ये तो सत्ता में आ ही गए हैं, ठीक है, लेकिन अगली बार तो बिगड़ सकता है नेक्स्ट टाइम या लोकसभा चुनाव में। और यहाँ पे सभी परेशान हो रहे हैं ये धरना स्थल पर, शहीद स्मारक पर। आ, <clears throat> रात को इतनी ठंड में खुले में सोए रहते हैं, सभी को सभी को दिक्कत हो रही है और घर परिवार छोड़कर यहाँ पर आए हैं, तो क्या समझ के रखा हमको? बेरोजगार है तो बेरोजगारी मर जाए, क्या करें हम? या तो मर जाएं तो फिर हमको ये बता दो कि मर जाओ तो हम सभी मर जाएं, या शहीद स्मारक पर ही शहीद हो जाएं, और क्या करें? ये बोल दे एक बार सरकार आकर तो बोले हमको कि क्या करना चाहिए, कोई तो जवाब दे इस बात का कि क्या करें। कोई आने को पूछने को ही तैयार नहीं है, बस यहाँ पड़े हुए हैं, लूडो खेल रहे हैं, क्या करेंगे हम? टाइम पास भी नहीं हो रहा है हमारा। तो कुछ तो समझो ज़रा, तो मतलब सेंस होना चाहिए सरकार को भी कि अगर सबने सुबह मतलब लाइन में लग लग के वोट दिए हैं उनके लिए तो वो आ गए थे जब उनको वोट मांगने थे, अब जब हमारी बारी आई है तो हमसे भीख मंगवा रहे हैं साले।
देखिए यहाँ पे इमोशंस जो है वो झलक रहा है, गुस्सा जो है फूट पड़ा है। हाल फिलहाल ये बहुत आक्रोशित हैं तमाम अभ्यर्थी हैं जो जो यहाँ पे बैठे हैं। क्या नाम आपका?
हितेश गुप्ता सर मेरा नाम है। मेरी सिर्फ और सिर्फ इन सरकारों से, हम लोगों ने अपना संघर्ष congress सरकार में भी किया और अब हमें इस राम राज्य की सरकार में भी यही संघर्ष हम करना पड़ रहा है। तो मैं इस सरकार से सिर्फ यही पूछना चाहता हूँ कि bjp अपने आप को congress से पूरी तरह से एक अलग पार्टी बताती है, देश हित की पार्टी बताती है, बेरोजगार गरीबों की महिला की पार्टी बताती है, तो कैसे हुई जब आज सारी यहाँ महिलाएं, सारे बच्चे, सारे बेरोजगार, सारे युवा जब यहाँ पर वही सेम धरना पहले चला करता था, वही धरना आज चला करता है, तो आप में और congress की नीतियों में फ़र्क क्या है? क्या इसीलिए आपको हमने युवाओं ने और महिलाओं ने और पूरे राजस्थान में आपने एक जो इतना, इतना बम्पर आपने जीत हासिल की, तो उस जीत की उस आप एक कद्र तो करो, उसका आप सम्मान नहीं करोगे। अगर आप अपने इस वोटर का सम्मान नहीं करोगे तो ये वोटर जो आज आपको फर माथे पर बैठा के चल रहा है, वो दिन दूर नहीं जब आपकी स्थिति वही congress वाली स्थिति हो जाएगी। दूसरी बात, मैं सरकार से ये पूछना चाहता हूँ कि हमारे मामले में जो बहुत अच्छे बड़े आ, कोई समझदार लोग हैं, वकील हैं या कुछ अच्छे ब्यूरोक्रेट जो हमें अच्छे से आ, समझदारी से हमारे पास बैठाकर हमें सलाह देते हैं, उनका कहना ये है कि आप एक अच्छा वकील हायर करो और कोर्ट में आप अपना केस डालो और सरकार को जवाब देना पड़ेगा। तो बात उनकी सही है। मैं उनसे कहता हूँ कि हमने जब हमारा रिजल्ट आया उसके 20 दिन के अंदर, हमारा सितंबर में रिजल्ट आया, अक्टूबर में हमारे केसेज लग चुके थे, जयपुर बेंच में लग चुका था, जोधपुर बेंच में लग चुका था हाई कोर्ट में। आज छः महीने होते आए, चार महीने हो गए, हमें किसी भी बेंच के ऊपर गवर्नमेंट ने जवाब नहीं दिया, ना जोधपुर बेंच में जवाब देने को तैयार हैं। जब गवर्नमेंट चार चार महीने से, जब हमारा वकील क्या करेगा, हमारा वकील जिरह कैसे करेगा, वो डिबेट करेगा कैसे, वो हमारी बात तो जब रखेगा जब उस मुद्दे पर कोई जवाब लाएगी गवर्नमेंट। जब गवर्नमेंट कोई जवाब ही लाने को तैयार नहीं है तो हमारा केस सुनवाई में आगे बढ़ेगा कैसे? ये लोग फाइलों पर कुंडली मार के बैठ गए हैं अधिकारी, इनकी इतनी ज़बरदस्त तरीके से इन लोगों की हठधर्मिता है, इन लोगों की एक तानाशाही है अधिकारियों की कि जो भूखा मर रहा है, बेरोजगार है, उसको मरने दो, हम लोगों को कोई परवाह नहीं है, हमारी मोटी सैलरी आ रही है, हम काम करें नहीं करें हमें कोई हटा नहीं सकता। जो ये सिक्योरिटी है ना इनके गवर्नमेंट जॉब वाली कि हमें कोई हटा नहीं सकता, कोई हमारा क्या बिगाड़ लेगा, कोई हमारे हमारे खिलाफ क्या एक्शन हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, हम ब्यूरोक्रेट्स हैं, हम एक विभाग के बहुत अच्छे डेजिग्नेशन पर अधिकारी बैठे हैं, प्रिंसिपल रैंक पर हैं, डीओ रैंक पर हैं, है ना, हमारे भर्ती प्रकोष्ठ के कुछ अधिकारी हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं। इन लोगों को बच्चों की बेरोजगारी से कतई किसी भी तरह का कोई लगाव, कोई भी संज्ञान नहीं है इनकी। इवन यहाँ तक कि हमें सुनने को मिलता है जब हम इन लोगों के पास जाते हैं कि साहब हम लोग धरने पर बैठे हैं, हमारे कुछ बहुत गैर जिम्मेदाराना बयान हमें दिए जाते हैं ब्यूरोक्रेट्स की तरफ से कि आप धरने पर एक दिन दो दिन नहीं, आप छः महीने बैठ लो कुछ नहीं होगा, साल भर बैठ लो कुछ नहीं होगा, मर जाओ धरने पर कुछ नहीं होगा, हम नहीं सुनेंगे धरने से, कोर्ट से लाओ ऑर्डर, कोर्ट से लाओ। हम कहते हैं साहब हम कोर्ट से ऑर्डर जब लाएंगे जब आप कोर्ट में जवाब तो दो। आप, आपको ये ता-, जानकर ताज्जुब होगा कि एजी और डबल एजी जो एक नई सरकार के गठन के सप्ताह भर के अंदर 10 दिन के अंदर बन जाने चाहिए, जिससे कि सरकार के जितने भी मामले कोर्ट में पेंडिंग है उन पर तुरंत न्याय हो और तुरंत तरीके से वो आगे बढ़े। लेकिन 2 महीने हो गए इस सरकार को, ये कहती है अपने आप में कि मैं डबल इंजन की सरकार हूँ, मुझे लगता है इसके डबल इंजन नहीं साहब, ये पूरी ट्रेन पटरी से उतर चुकी है। और इन लोगों के पास 2 महीने में इन लोगों के पास अभी तक डबल एजी और एजी बनाने की फुर्सत नहीं मिली। अभी मात्र 4 दिन पहले इन्होंने एजी का गठन, एजी को बनाया है, नाम फाइनल हुआ है, और अभी भी डबल एजी एक वीक से ऊपर हो गया एजी बने, और उसके बाद अभी तक डबल एजी इन लोगों के पास बन नहीं पाए हैं। अगर डबल एजी जब तक बनेगा नहीं तो कोर्ट में इनकी तरफ से वकील कैसे खड़ा होगा और हमारे लिए जवाब कैसे आएगा। हम कोर्ट में भी लड़ाई को लड़ना चाहें, अगर हम इस धरातल को ना छोड़ कर अगर कोर्ट में भी लड़ें तो कैसे लड़ें? कोर्ट में ये लोग जवाब ही नहीं लाते हैं 4-4 महीने से। तो हम लोगों को तो इन्होंने ना घर का छोड़ा है ना घाट का छोड़ा है। मैं इस सरकार को खुली चेतावनी दे रहा हूँ कि अगर आपने अगर अगले आने वाले कुछ चंद दिनों में हमारी बात नहीं सुनी तो ये सरकार की आखिरी ताबूत में आखिरी कील साबित होगा ये युवा।
यहाँ पे आक्रोश जो है वो छलक पड़ा है और चेतावनी दे दी है कि यदि इनकी सरकार की मांगें नहीं मानी गई तो यह ताबूत में आखिरी कील का काम करेगा युवा, क्योंकि लोकसभा चुनाव आ गए हैं, 2024 के नज़दीक ही हैं या यूँ कहें सर पे ही हैं और चंद दिनों में आचार संहिता लगने वाली है। तो कहीं ना कहीं जो आक्रोश जो है वो अब ज़्यादा निकल रहा है, बाहर निकल रहा है। पहले उनका प्यार से गांधीवादी तरीके से उन्होंने मनाने की कोशिश की अपनी मांग को, लेकिन सरकार के जो कानून जू नहीं रहेंगी। हाल फिलहाल 10वां दिन है, additional डिग्रीधारी लगातार अपनी मांग को बुलंद करते हुए नजर आ रहे हैं। सहयोगी कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.